22 जुलाई से भगवान भोले शंकर का प्रिय मास सावन प्रारंभ होने जा रहा है। सभी शिव भक्तों के लिए हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी सावन की विशेष तिथियों पर हमारी संस्थान में शिव रुद्राभिषेक का आयोजन किया जा रहा है। शिव जी की कृपा प्राप्त करने के लिए आज ही इस पूजा से जुड़े। हर हर महादेव।
सारे संसार को प्रकाशित करने वाला सूरज जब अस्त हो जाता है तब एक छोटा सा दीपक अंधकार को मिटा देता है। इसीलिए कभी भी किसी को छोटा न समझें। हो सकता है कि छोटा से छोटा व्यक्ति जिसे आप तुच्छ समझते हैं या आपके घर में कोई बच्चा है, कई बार वह आपको ऐसी सीख देकर चला जाए कि आपके लिए वह सीख बहुत बड़ा काम करे। इसीलिए हर व्यक्ति का सम्मान करें, छोटे हैं तो उनकी बातों को भी सुनें। किसी भी व्यक्ति को अपने से निम्न और अपने से तुच्छ कभी भी नहीं समझना चाहिए। नमस्कार, मैं nidhi shrimali आपके अपने इस YouTube channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने 16 जुलाई मंगलवार का दैनिक राशिफल लेकर उपस्थित हुई हूँ और सबसे पहले आते हैं आज के पंचांग पर। आषाढ़ मास की शुक्ल पक्ष की दशमी तिथि आज है, जो कि रात्रि आठ बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद एकादशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। विशाखा नक्षत्र भी आज के दिन आ रहा है, जो कि रात्रि दो बजकर चौदह मिनट, सत्रह जुलाई की रात्रि दो बजकर चौदह मिनट तक रहेगा। उसके बाद अनुराधा नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज तुला राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। शुभ योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड दोपहर बारह बजे से लेकर एक बजकर तीस मिनट तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय दोपहर तीन बजे से लेकर चार बजकर तीस मिनट तक रहेगा। दिशा शूल आज उत्तर दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो गुड़ खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। आज सूर्य का भी राशि परिवर्तन होने जा रहा है। सूर्य जो वर्तमान में अपनी सम राशि मिथुन में विराजमान है, आज ही के दिन वे 16 जुलाई को अपनी सम राशि कर्क में प्रवेश कर जाएंगे। तो इस सूर्य के राशि परिवर्तन का क्या प्रभाव आपको अपने दैनिक जीवन पर देखने को मिलेगा, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो सूर्य के राशि परिवर्तन के वीडियो ऑलरेडी मैंने अपने इस चैनल पे अपलोड कर दिए हैं, वहां जाकर इस राशि परिवर्तन का लाभ प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही अब बढ़ते हैं आगे और आ जाते हैं कि चंद्रमा, ग्रह नक्षत्रों और सूर्य के इस राशि परिवर्तन का क्या प्रभाव आज आपको अपने दिन में देखने को मिलेगा, यानी आज आपका दिन कैसा रहेगा। शुरू करते हैं आज का दैनिक राशिफल। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कर्ज मुक्ति के कुछ आसान उपाय। तो इन उपायों को कर आप अपने जीवन में आ रही कठिनाइयों को दूर कर सकते हैं। इन उपायों को जानने के लिए वीडियो के अंत तक आप मेरे साथ बने भी रह सकते हैं। शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज का दिन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। लाइफ पार्टनर का साथ और सहयोग आपको भरपूर देखने को मिलेगा। वहीं काम में आ रही रुकावटें दूर हो जाएगी। व्यापारिक वर्ग के लिए आज का दिन व्यापार में कुछ नई योजनाओं के क्रियान्वयन का रहेगा। सुखों में वृद्धि होगी। आज के दिन कोई बड़ी खरीदारी आप अपने घर के लिए कर सकते हैं। मेष राशि के जातकों को गणेश जी की पूजा करनी चाहिए और नित्य सुबह गणपति महाराज को फूल अर्पित करें। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा छह। अब आते हैं वृषभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज का दिन आपके लिए यात्राओं से भरा रह सकता है, परंतु यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। आज आपके शत्रु समाप्त हो जाएंगे, कार्य फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। आज के दिन जो भी योजना आपने अपने जीवन में बना रखी है, उस योजना को इम्प्लीमेंट करने के लिए आज आपको अपने मित्रों की सहायता की आवश्यकता पड़ेगी। ननियाल से शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। वृषभ राशि के जातकों को माता लक्ष्मी की पूजा आराधना करनी चाहिए और नित्य माँ लक्ष्मी को लाल फूल जरूर अर्पित करें। आपका शुभ रंग रहेगा नारंगी, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन करियर को लेकर जो भी टेंशन चल रही थी वो दूर हो जाएगी। विद्यार्थी वर्ग को आज के दिन रिजल्ट बहुत अच्छे मिलते हुए दिखाई देंगे। वहीं आज के दिन घर पर रख रखाव या फिर कोई अचानक खर्चा आ सकता है जो कि आपको परेशान कर सकता है। कोर्ट कचहरी से संबंधित मामलों में सफलता मिलेगी। मिथुन राशि के जातकों को हनुमान जी की पूजा करनी चाहिए और नित्य सुबह शाम हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं कर्क राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके लिए इतना अच्छा नहीं रहेगा। आर्थिक रूप से समस्याएं आपको परेशान कर सकती हैं। आज के दिन आपको अपना बजट तय करके चलना होगा, वरना खर्चे और अधिक बढ़ सकते हैं। आज के दिन किसान वर्ग को खेती बाड़ी में नुकसान हो सकता है, थोड़ा सा संभल कर रहें। वहीं दूध डेयरी और पशुपालन से संबंधित व्यापारियों के लिए भी आज का दिन सजगता से आगे बढ़ने का है, वरना नुकसान की स्थितियां और अधिक देखने को मिल सकती है। माँ के साथ झगड़ा बिल्कुल भी ना करें। कर्क राशि के जातकों को गुरुवार के दिन केले के वृक्ष की पूजा करनी चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा आठ। अब आते हैं सिंह राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन आपके बल और पराक्रम में वृद्धि होगी। भाई बहनों का साथ और सहयोग मिलेगा। आज के दिन अचानक आए खर्चों से आप थोड़े से परेशान होंगे, परंतु एक योजनाबद्ध तरीके से आप अपने कार्यों को कर इन खर्चों का निर्वहन जरूर कर लेंगे। सिंह राशि के जातकों को शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष के नीचे एक दिया जलाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं कन्या राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन बिना सोचे समझे जल्दबाजी में कोई भी कार्य करने का प्रयास न करें। आज के दिन जो भी कार्य करेंगे उसमें आप का परिवार आपके साथ खड़ा दिखाई देगा। वाणी से आप सबको मोहित कर देंगे। आज के दिन वर्क प्लेस पर भी कोई बड़ी अपॉर्चुनिटी आपको मिल सकती है। कन्या राशि के जातकों को धन प्राप्ति के लिए भगवान शिव को जल अर्पित करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा छह। अब आते हैं तुला राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन आपकी खुद की राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन जो भी कार्य आपने पहले से तय कर रखे हैं उन कार्यों की एक रूपरेखा बनाकर आप उन कार्यों को निश्चित समय पर पूर्ण कर ही लेंगे। योजनाबद्ध तरीके से आप जो भी कार्य करेंगे उसमें लाभ भी मिलेगा। आज के दिन आध्यात्मिक कार्यों में आपका मन अधिक लगेगा। तुला राशि के जातकों को गुरुवार के दिन विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना चाहिए। इस दिन पीले वस्त्र जरूर धारण करें। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा चार। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन कोई भी खर्चा करने से पहले उसके बारे में सात बार सोचें, क्योंकि आज के दिन अगर आप कोई भी खर्चा करेंगे तो उस खर्चे का वहन करना आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा। कर्ज की स्थितियां बढ़ सकती है, सावधान रहें। वर्क प्लेस पर किसी के साथ भी झगड़ा ना करें। आज के दिन रिश्वत लेने का प्रयास बिल्कुल भी ना करें। वृश्चिक राशि के जातकों को मंगलवार को तुलसी दल अर्पित करने चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं धनु राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन उत्तम लाभ की परिस्थितियां आपके जीवन में लेकर आएगा। कुछ कार्य जो अधूरे रह गए वो फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। यात्राएं सुखद और मंगलमय रहेगी। आज के दिन मित्रों की संख्या में वृद्धि होगी। धनु राशि के जातकों को नित्य सुबह शाम भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की पूजा आराधना करनी चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा पाँच। अब आते हैं मकर राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। वर्क प्लेस पर योजना बनाकर कार्य करेंगे तो विशेष सफलता बने मिलेगी। आज के दिन अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो बिजनेस में कुछ विशेष बदलाव कर सकते हैं, वो बदलाव आपके लिए सकारात्मक साबित होंगे। पिता से पूछकर कोई विशेष कार्य संपन्न करेंगे तो उसमें उत्तम लाभ की परिस्थितियां भी देखने को मिलेगी और सरकारी कार्य कार्यों में बाधाएं आ रही है तो वो दूर हो जाएगी। मकर राशि के जातकों को नित्य गणेश जी की पूजा आराधना करनी चाहिए। बुधवार के दिन गणेश जी को इलायची अर्पित करें। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा तीन। अब आते हैं कुंभ राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन सोच समझकर किए गए कार्यों में सफलता हासिल होगी। भाग्य आपका साथ देगा। अधूरे पड़े हुए कार्य फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। आज के दिन कोई बड़ी समस्या का हल आप अपने मित्रों की सहायता से निकाल लेंगे। कुंभ राशि के जातकों को सोमवार के दिन शिवलिंग पर गंगा जल अर्पित करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं मीन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन बिना सोचे समझे कोई भी कार्य जल्दबाजी में ना करें। सोच समझकर किए गए कार्यों का दूरगामी फायदा आज के दिन आपको प्राप्त होगा। आज के दिन यात्राएं सुखद और मंगलमय रहेगी। आज के दिन किसी के बहकावे में आने से आपको बचना चाहिए। मीन राशि के जातकों को नित्य सूर्य देव को जल अर्पित करना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा सात। तो ये है 16 जुलाई मंगलवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरु माँ nidhi shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्पदोष, माँ बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।